Hi guys, welcome back to my channel C R kitchen blogs. तो गाइज़ आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वैसलीन और कोलगेट का बहुत ही बढ़िया इस्तेमाल। बहुत ही अच्छा टिप्स हैं, ज़रूर आप अप्लाई करना, ट्राई करना, रिज़ल्ट आपको बहुत अच्छा मिलेगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आपको नया वीडियो सबसे पहले देखने को मिले। तो यहाँ पर मैंने वैसलीन ली है। वैसलीन आपकी कोई भी कंपनी की कैसी भी हो सकती है, मेरे पास ये है, आपके पास कोई और हो सकती है। तो यहाँ पर वैसलीन ले रखी है और वैसलीन कितनी लेनी है, कैसे लेनी है, कोलगेट कितनी लेनी है और कैसे इस्तेमाल करना है, वो सारा मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। और क्या इसका उपयोग है, किस चीज़ में हम इसका इस्तेमाल करेंगे। तो कई जगह आपने देखे होंगे नए नए वीडियो आते हैं, जैसे चेहरे पे यूज करते हैं तो ब्यूटी टिप्स के लिए इसको बताते हैं। तो मैं आपको आज अच्छी तरीके से मेरे जो विचार हैं वो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो सबसे पहले देखिए, मैंने यहाँ पर एक बाउल ले लिया है और इसके अंदर हम कोलगेट डालेंगे। कोलगेट आप कम या ज़्यादा कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने लगभग एक चम्मच जितनी क्वांटिटी ले ली है। आप मात्रा कम ज़्यादा कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, अपने ज़रूरत के हिसाब से। और अब लेनी है आपको वैसलीन। तो वैसलीन आपको जितनी कोलगेट ली है लगभग उतनी ही लेनी है, लेकिन आपको एक साथ बिल्कुल भी नहीं डालनी है, क्योंकि कोलगेट और वैसलीन बराबर मात्रा में अगर मिक्स नहीं होगी तो ये अलग-अलग आपको दिखाई देगी और अच्छे से मिक्स भी नहीं होगी, ज़्यादा हो जाएगी। तो एक बार मैंने थोड़ी सी वैसलीन इसके अंदर डाली है और अब इसको अच्छे से मिक्स करना है इसके अंदर चम्मच से। तो ये देखिए, इस तरीके से मिक्स करना है। अब आपको कैसे टेस्ट करना है इसको बीच-बीच में, क्योंकि कोलगेट होती है थोड़ी सी सख्त और वैसलीन होती है बिल्कुल मॉइस्चर वाली सॉफ्ट। तो इसको कोलगेट को सॉफ्ट बनाने के लिए इसके अंदर वैसलीन डालनी है। तो इस तरीके से आपको देखना है कि इसके अंदर मॉइस्चर हुआ है या नहीं कोलगेट के अंदर। और कोलगेट होती है हार्ड, कहाँ भी आप लगा करके देखोगे तो जल्दी सी उतरेगी नहीं, तो इसीलिए इसमें वैसलीन मिला रहे हैं। तो थोड़ी वैसलीन मैं और ले लेती हूँ, जितनी पहले ली थी लगभग वो सारी ही इसके अंदर मिक्स हो गई है एक चम्मच के हिसाब से। तो अब दोबारा से मैं इसको मिक्स करके देख रही हूँ।
कि हमारा जो हम मिश्रण तैयार कर रहे हैं, वो अच्छे से तैयार हुआ है या नहीं। इसके लिए दोबारा से आपको टेस्ट करना है मिक्स करने के बाद। तो अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं और अब देखिए मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, अब ये अच्छे से तैयार हो गई है। ये देखिए कितनी ज़्यादा सॉफ्ट क्रीम जैसी हो गई है, ये देखिए। तो इस तरीके का आपको मिश्रण तैयार करना है। और अब देखिए अंगुलियों पे ज़्यादा चिपक भी नहीं रही है, जल्दी से उतर रही है। लेकिन अगर आप कोलगेट लगाओगे अंगुलियों के ऊपर तो चमड़ी के अंदर बैठ जाएगी, उतरेगी नहीं। तो ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ थोड़ा सा डेमो। जहाँ पे अकेली कोलगेट लगी हुई है वो देखिए चम्मच के ऊपर यहाँ पे लगी हुई है, जो नहीं उतरी है, और जो मिक्स की हुई है वो आसानी से उतर गई है, आगे वाली नहीं उतरी है। तो ये इसकी पहचान है। अब देखिए कैसे और कहाँ अप्लाई करना है। तो आप इसे चेहरे पे बिल्कुल भी अप्लाई ना करें, आपको इरिटेशन हो सकती है, स्किन की आपकी एलर्जी हो सकती है और डैमेज भी हो सकती है। तो कई चैनल्स पे आपने देखा होगा कि चेहरे पे अप्लाई करने के लिए बताते हैं इसको, तो चेहरे पे आप बिल्कुल भी अप्लाई ना करें। मैं आपको बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूँगी कि आप चेहरे पे कोलगेट और वैसलीन वाला ये फेस पैक इस्तेमाल करें, क्योंकि ये चमड़ी आपकी ख़राब कर सकता है, रेडनेस आ सकती है, दाने हो सकते हैं और कोई भी इन्फेक्शन हो सकता है। तो आप ये चीज़ चेहरे पे बिल्कुल भी ना लगाएं। हाँ, हाथों पे लगा सकते हो। चेहरे की स्किन और हाथों की स्किन बहुत ज़्यादा रात दिन का अंतर होता है। तो यहाँ पर देखिए मैं हाथों पे इस्तेमाल करके आपको दिखा रही हूँ और अच्छे से आपको इस तरीके से फेस मास्क की तरह हाथों पे लेप कर लेना है इसका। और एक तो आपने पहले हाथों की चमड़ी देखी होगी और एक आप बाद में देखना, ये लगाने के बाद जब इसे रिमूव करेंगे तब देखना कितना अच्छा आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो ये देखिए मैंने अच्छे से इसके ऊपर लेप लगा लिया है। अगर आपके पास टाइम है तो आप आधा घंटा भी इसे लगा कर रख सकते हो, क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं है, मुझे वीडियो शूट करना है, तो मैं कम से कम दस मिनट ही रखूँगी इसको। और दस मिनट में आपको बहुत अच्छा रिजल्ट दिखाने वाली हूँ मैं, क्योंकि ये सूखेगा नहीं बिल्कुल भी। इसके अंदर इतनी ज़्यादा वैसलीन मिलाई हुई है और वैसलीन से इसके अंदर मॉइस्चर है बहुत ही अच्छा, आप देख सकते हैं। और बाद में मैं सबूत भी आपको दिखाऊंगी। तो ये देखिए अच्छे से मैंने लेप कर लिया है। अगर आपके पास टाइम है तो आप ज़रूर आधा से एक घंटा रख कर देखें। और आजकल सर्दी में स्किन डार्क हो रखी है, हाउस वाइफ जो होती हैं अपनी स्किन का बिल्कुल भी ध्यान नहीं रखती हैं और ठंडे पानी में कपड़े धोना, बर्तन धोना, सारा काम हमें करना पड़ता है, तो हमारी स्किन जो है बिल्कुल बेजान शुष्क हो जाती है और काली पड़ जाती है।
तो मॉइस्चर देखिए अपने आप इसमें चमकने लगा है और 10 मिनट बाद मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये 10 मिनट बाद भी ऐसा ही दिख रहा है। ये देखिए, जहाँ भी उंगली टच कर रहे हैं अपने आप जो ये पेस्ट लगाया हुआ है उंगली के टच हो रहा है। और स्किन आप देख लीजिए कितनी ज़्यादा मॉइस्चराइज़र हो गई है स्किन। स्किन के अंदर चिकनाई इतनी ज़्यादा आ गई है कि पेस्ट अपने आप उतर रही है। ये देखिए, जगह जगह आप टच करके देख सकते हो। और इसको रिमूव करके दिखाती हूँ मैं, कितना अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा, बहुत ही अच्छा है। तो ये देखिए मैंने कॉटन ली है और ये देखिए बच्चे जैसी स्किन निकल आएगी आपकी। ये देखिए कितना अच्छा रिजल्ट देखने को मिल रहा है। तो ये मैंने एक बार ऐसे ही रिमूव करके दिखाया है, लेकिन आप इसको धोने के बाद देखना और जहाँ पे ज़्यादा डार्कनेस है वहाँ पे आप काफ़ी टाइम तक लगा कर रखोगे तो जितना भी इसके ऊपर मैल चिपका हुआ है वो उतर जाएगा। और स्किन जो है सूखी हो गई है, ड्राई हो गई है, उसमें भी बहुत ज़्यादा आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर मैंने पानी ले रखा है और ये ठंडा है तो इसमें मैं गर्म पानी यूज़ करके थोड़ा सा और गुनगुना पानी बनाया है। तो अब देखिए आपको क्या करना है, एक कॉटन लेनी है और थोड़ा सा रब करते हुए इसको साफ़ करना है। ये देखिए ऐसे, तो रब करने से सफाई होगी स्किन के अंदर, जो अंदर से मैली हो रखी है, डार्क हो रखी है, वहाँ से भी साफ़ हो जाएगी और क्लीननेस आपको देखने को मिलेगी बहुत ही अच्छी। ये देखिए धोने के बाद, और अब आपको मैं दिखाती हूँ पोंछ करके, टावल से साफ़ करके सुखा करके, और पोंछने के बाद भी दिखाती हूँ। दोनों हाथों में अभी आप अंतर देख सकते हैं। तो ये देखिए मैं पोंछ करके आपको दिखाती हूँ। तो ये हमारा साफ़ किया हुआ है कोलगेट से और ये बिना किए हुए हैं। तो आप देख लीजिए दोनों हाथों में अंतर। ये देखिए इस हाथ की चमड़ी की चमक अलग ही है और इसकी अलग ही है, मुरझाई हुई। तो आप अब आपके पास जो भी क्रीम है वो लगा सकते हो, वैसलीन दोबारा से इसके ऊपर लगा सकते हो। और हफ्ते में दो बार तो आप ज़रूर करिए ऐसे सर्दियों में, आपकी स्किन के लिए, हाथों के लिए बहुत ही अच्छा है। पैरों में भी कर सकते हो, हाथों में भी कर सकते हो। तो ज़रूर ट्राई करना। कैसा लगा आज का वीडियो, अगले वीडियो तक के लिए बाय एंड टेक केयर।